आपके साथ मैं हूँ ग्यानेंद्रे मुझे माफ करना यारो मैं नसे में हूँ आज ये कहानी इसलिए मैं कह रहा हूँ क्योंकि बेगू सराय में एक नसेडी ने पुलिस वाले को रात में तारा और दीन में सुर्ज का नजारा भी दिखलाया बात तो सही है कि रात में तारे दीखते हैं और दीन में सुर्ज दिखता है लेकिन नसेडी इस नसे में था कि मैं पुलिस वाले को दीन में ही यानि कि आपको तारे दिखला दूँगा और रात में सुर्ज का नजारा दिखला दूँगा काफी महौल वہाँ टाइट था ये नसेडी जो था सराब के नसे में इस तरीके से धुद था कि जभ पुलिस वाले पहुँचे तो उनको वो उपर अकास की और इसारा करके पुलिस वाले को बता रहा था कि देखो यही मेरा आसियाना है यही मेरा घर है और यही मेरा ठीकाना है पुलिस वालों ने उसे पकड़ लिया और पकड़ करके पहले अस्पताल ले गए उसकी जाच कराई और जाच कराने के बाद क्या कुछ हुआ और किस प्रकार नसेडी कर रहा था पहले वो तस्बीर देखिए काफी रोचक है नसे में ह करना और आकास के तारो को गिनाने लागा था यह सराबी जड़ा देखिए आपे तस्बीर के अज़िए अगा कॉन है यह अगा कौन है यह कौन है यह आई तो निटीज कुमार अजय के जाए कि बोड़ का है हाई है है हम आए है कुछ पेशा के लिए है तो हमको कहा है तंक कर आई यह तंक नहीं करना चाहिए ना रहा है हम प्रसेंट हमारा भक्ति रहा है का इसलिए ब्यम होश्पितर गष्टी में खे लाखो थान अंतरगाच लाखो दुर्गास थान अगे वहीं परीश सोया हुआ था वहां से कुछ न दिया हुँगे उठाके उसकी चल पचार के लिए लाए तेके पीले हाला की सोया हुआ था हम उसको उठाए लाए गारी को फीचर यहां पर जंद पताल कराके ले जा दिए पता चला आपने देखी यह फ्लाइग निवासी यानि कि बेगू सराय के आपको यह असोक कुमार नाम है इस ब्यक्ति का सराभी जो है नसे में है और यह इसका कहना है कि मैं अपने परिजन का इलाज करने अस्पताल आया था और इन लोगों ने मुझे जबरन पकड़ लिया लेकिन पुलिस वालों का कहना है कि यह हंगामे की बात हमारे पास आई थी यानि कि यह चौक पर खड़ा हो करके विसकरमा चौक है वहाँ पर बेगू सराय में और वहाँ पर यह हंगामा कर रहा था जिसकी सुचना मिलने के बाद हम लोग वहाँ पर पहुँचे और इस ब्यक्ति को हम लोगों ने डिटेन किया और उसको अस्पताल ले करके आया है लेकिन इस दोरान जब मीडिया वालों ने उसका फोटो बनाना सुरू किया तो वो धमकी भरे लहजे में और अपने ही लहजे में कि यह कौन सक्स है जो बार-बार मेरा फोटो खीच रहा है इसे ज़रा मेरे पास तो लाईए मैं इसको दिखलाता आँ कि मैं क्या हूँ और वो अकास की और हाथों से ही सारा करके पुलिस वालों को तारे गिनाना सुरू कर दिया था और अकास से बाते भी करनी सुरू कर दी थी तो यह काफी इंट्रेस्टिंग लगा खैर बिहार में सराब बंदी है बिहार में सराब बैन है हम आप जानते इस सराब पीने वाले और सराब बेचने वालों के लिए कड़े कानून है ऐसे में इसी वक्त को अगर पकड़ा गया है तब पुलिस ने प्रिक्रिया के ताथ पहले जाच कराया जाच कराने के बाद अब आगे की करवाई में जूट गई है और इस सराबी को जब नसा उतरेगा तो पता चल जाएगा कि सराब पीना कितना जुर्म होता है बिहार के में खास करके बिहार में और इसे भी पता चल जाएगा कि रात में सूर्य नहीं दीखते और दीन में तारे नहीं गीने जा सकते है तो बने रहे है कसिशनी उचके साथ अगर इस वीडियो को यूटूब पर देख रहे हैं तो सब्सक्राइब कर लिजे अगर फेस्बूक पर देख रहे हैं तो लाइक कर लिजे धन्यवाद